मैं क्या क्या कह रहा हूँ ना, हर व्यक्ति अपने आप में एक योगी बन सकता है, एक योगी बनने के सामर्थ्य ले सकता है। अपनी मेहनत से, अपने कर्मों से हम जो कुछ अर्जित करें, मैं भी भूखा ना रहूँ, साधु ना भूखा जाए। अगर ये भाव हर व्यक्ति के अंदर आ जाए तो फिर यह समग्रता सबकी संतुष्टि का कारण बन सकता है, सारे विवादों का समाधान कर सकता है।
जब आप पीठाधीश बने, आपके भारत में और भारत से बाहर भी इतने अनुयायी हैं, तो उस वक्त आपको क्या ऐसा किसी ने कहा कि आप पीठाधीश होके भी तो सार्वजनिक कार्य कर सकते हैं, राजनीति में क्यों उतर रहे हैं?
ये कोई बंधन थोड़ा है, ये कोई बंधन किसी के लिए नहीं है। हम मनुष्य पहले हैं, उसके बाद योगी हैं या संन्यासी है। और मैंने आपको बताया ना कि एक योगी के रूप में समाज के प्रति जो मेरे कर्तव्य हैं, उन कर्तव्यों का निर्वहन करूं मैं। सेवा को धर्म का, धर्म को मैं सेवा का माध्यम बनाऊं, इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। और हम वही कर रहे हैं।
तो एक सन्यासी का कर्तव्य क्या होता है? क्या वही जो एक जो कर्म कर रहा है अपना, ये चाहे पत्रकार हो या फिर राजनीतिक कोई?
हाँ, हर व्यक्ति, हर जीवन, हर व्यक्ति कर सकता है, हर व्यक्ति कर सकता है।
तो आपका हम्म।
आप मुझे एक बात बताइए कि सबसे बड़े जो है मीडिया के रिपोर्टर के रूप में अगर आप तुलना करें तो महर्षि नारद ही थे।
<laughs>
आप मुझे बत-, नहीं, है थे कि नहीं थे?
नारद जी रिपोर्टर, चलिए।
<laughs> सबसे बड़े रिपोर्टर तो ही थे हाँ। कि वह हर लोक की सूचना इस लोक में इस लोक की सूचना दूसरे लोगों तक पहुंचा देते थे। वो क्या थे? वो एक सन्यासी तो थे। और मैं <laughs> एक बात बताऊं कि सन्यासी ने किस कालखंड में अलग-अलग क्षेत्रों में प्रवेश करके कार्य नहीं किया हो। मैंने तो पत्रकारिता का उदाहरण आपके सामने दे दिया है, और भी उदाहरण हैं, बहुत सारे ऐसे उदाहरण हैं। तो अब इसको आप कैसे कह सकते हैं, इस कैसे कह सकते हैं कि नहीं हुए?
धर्म के बारे में आप कह रहे थे अम, कि it's a way of life, सिर्फ अ, पूजा पाठ के साथ ना जोड़ा जाए, उसे अलग भी देखना चाहिए। अ, एक बार आपने कहा था, लेकिन आपके, आपके साथ जैसे आपकी जो वेशभूषा है, इसलिए क्या लोगों ने आपको ये नहीं कहा कि अब आप सन्यासी की वेशभूषा जो है वो अलग कर दीजिए, अब आप राजनीति में जा रहे हैं, संसद में जा रहे हैं, वहाँ
हमारे यहाँ, हमारे यहाँ कोई ड्रेस कोड पॉलिटिक्स में नहीं है, ड्रेस कोड इसमें नहीं होता है।
<laughs> होता था ना, सफेद पोशाक पहने हुए तो गांधी टोपी पहन लिया तो
हाँ, तो इसीलिए और ठीक है, पहने उसका उसके अनुरूप आचरण भी करें ना।
<laughs>
देखिए, यह वेशभूषा हमारी इसलिए है, लोगों की दृष्टि में हमेशा बने रहें और लोग हमारे विचलन पे उंगली भी उठा सकें और विपरीत परिस्थितियों में साथ में खड़े भी हो सकें। और इसीलिए इस प्रकार की वेशभूषा को एक चैलेंज के रूप में स्वीकार किया जाता है हमेशा।
कैसे?
ये एक दृष्टि भी देती है और साथ-साथ व्यक्ति को पतन के गर्त से बचाने के लिए भी उसे हमेशा सचेत भी करती है। और इस दृष्टि से हम लोग हमेशा उसके प्रति बन के रहते हैं।
कैसे मैं चैलेंज समझी नहीं कि कैसे चैलेंज हुआ?
चैलेंज, चैलेंज इसलिए है क्योंकि जो व्यक्ति इससे पहले जो आपने नेता की परिभाषा की है उस वेशभूषा में रहते थे, उनके कर्मों को भी दुनिया जानती है। दुनिया ने उस सब कुछ देखा है, अपनी आँखों से देखा है। और हमारे सामने भी चैलेंज है कि हमें अपने आप को परफॉर्म करके साबित करना है, जिससे हमारी पार्टी को, हमारे नेतृत्व को और हमारे इस बाना को भी कटघरे में न खड़ा होना पड़े। को मैंने कहा भी ये तो मेरे पिताजी हैं लगता है, वो सभा के बीच में बैठे हुए थे।
हम्म। हम्म।
तो फिर मैंने सभा समाप्त होने के बाद अपने साथ के कुछ लोगों से कहा, मैंने कहा देखो यार वो आए हैं तो उनको बुलाओ, थोड़ा मुलाकात करते हैं। तो तब मेरी मुलाकात हुई थी।
हम्म। जी। अ, आपकी छोटी बहन जो हैं, अ, उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा था कि 30 साल उन्होंने आपको राखी नहीं बांधी। 2022 में एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि, अ, कई वर्ष पहले जब उन्हें पता लगा कि आप घर छोड़ के आप योगी बनने के लिए निकले हैं, तो उन्होंने कहा कि वो भिक्षा मांगने वाले संतों में आपको ढूंढ रही थी, अ, और मिले नहीं आप उन्हें। बहुत मुश्किल हुआ होगा ना उन्हें।
देखिए, ये सबके जीवन में आता है, लेकिन मुझे लगता है कि इन चीज़ों को हमें जो है केवल अपने स्वयं के स्मरण के लिए रखना चाहिए और स्वाभाविक रूप से सबके जीवन में आता है। आ, कई वर्षों के बाद जो है इस चीज़ें चलती रहती हैं। मुझे लगता है यही जीवन है।
अ, मैं एक इंटरव्यू का एक्सर्प्ट पढ़ना चाहती हूँ सर, क्योंकि ये हिंदी अखबार में छपा था और हमारे कई दर्शक हैं जो, अ, इंडिया से बाहर रहते हैं, वो शायद उन्होंने पढ़ा नहीं होगा। अ, ये पढ़ के मुझे बहुत कठिन लगा जब मैंने पढ़ा तो कि कैसे महसूस कर रही होंगी वो। उन्होंने, मैं पढ़ के सुनाती हूँ, उसने, उन्होंने कहा, अ, योगी के मुख्यमंत्री बनने के बाद, अ, कई लोग कहते थे कि आपको शर्म नहीं आती, आप मुख्यमंत्री की बहन हैं और बहन होकर आप चाय की दुकान चलाती हैं, इन हालतों में रहती हैं। मैं उनको एक ही बात कहूँगी, मैं गरीब हूँ, ये मेरा नसीब है। शर्म तब आनी चाहिए जब आप कोई गंदा काम कर रहे हों, किसी के हक का छीन कर खा रहे हों।
मैं तो मेहनत करके अपनी गुजर बसर करती हूँ।
हाँ, ठीक बात है।
मैं इसलिए पूछ रही हूँ सर क्योंकि आमतौर पर लोग समझते हैं ना कि चीफ मिनिस्टर हो या फिर सांसद हो, विधायक हो, इनके इर्द गिर्द लोग जो हैं इतने धनी हो जाते हैं और फिर सार्वजनिक जीवन में इसलिए आते हैं कि जो धन कमा चुके हैं उसे प्रोटेक्शन के लिए। और एक ये इंटरव्यू है आपकी बहन का।
देखिए, व्यक्ति को कभी भी धन और वैभव संतुष्टि नहीं दे सकती है और मुझे लगता है कि सबसे बड़ा योगी वह है जो स्वयं की मेहनत से संतुष्ट है, स्वयं के परिश्रम से संतुष्ट है। दूसरों की मेहनत से कुछ प्राप्त करना और फिर उसको छीन लेना, ये तो डकैती है। उसके अलग-अलग रूप देख सकते हैं आप समाज में। और मुझे लगता है सबसे निंदनीय कर्म यही है।
हम्म।
और यही अंतर है एक योगी और एक सांसारिक मनुष्य में। एक सांसारिक मनुष्य के बारे में शास्त्रों में कुछ बातें कही गई हैं कि वह त्रुटियाँ अवश्य करेगा, हमेशा भ्रमित होगा। तीसरा, वह हमेशा उसके मन में दूसरों को धोखा देने की प्रवृत्ति होगी। और चौथी बात उनके लिए जो कही गई है, वह कही गई है कि वह अपनी सीमित दृष्टि से भविष्य का अनुमान नहीं लगा पाएगा। इसलिए जो है।